Radhe Radhe, welcome back to my channel. आज हम फिर से आ गए हैं शैतान को लेकर। ज़रा आप सब इसे डांट दीजिए ना, किसी के पास नहीं रहता है, बस मम्मा चाहिए उसे। मैंने कहा कि गोपू दादा, गौरी दीदी सो रही है, आप भी सो जाओ, लेकिन इसे नहीं सोना, इसे मेरे पीछे पीछे ही घूमना है। देखिए ना, किसी के पास नहीं रहता, बस मेरे पास आ गया। कितना बदमाश होता जा रहा है, थोड़ा डांट दीजिए जरा इसे, कितना तंग करता है हमें। आप देखिए देखिए कैसे हंस रहा है, देखिए, ओहो हंसता भी है कितना शैतान। मैंने कहा मुझे थोड़ा काम है, फिर भी आ गया मेरे पास, क्या करूं, इसीलिए इसे लेकर आना पड़ा आज भी। तो चलिए आज भी हम कुछ विषय में चर्चा करेंगे, जो आप सबका सवाल था उस पे ही चर्चा करेंगे, इसीलिए आज हम फिर से आ गए हैं। आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं, जो वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। Let's start. आप भी बोल दो let's start.
हमारा वीडियो देखने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और उसके पास जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक कीजिए हमारा नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए।
वीडियो स्टार्ट करने से पहले ही हम आपको एक वीडियो क्लिप दिखाना चाहते हैं, जिस वीडियो को देखने के बाद ही आ, किसी हमारे एक फ्रेंड ने हमसे क्वेश्चन किया था, सवाल किया था। तो चलिए वो वीडियो थोड़ा देख लीजिए।
নাড়ু খাবে, মিট্টি মিট্টি নাড়ু মিট্টি।
নাড়ু খা, নাড়ু খা, নাড়ু খা।
ও বাবা, ও বাবা, ও বাবা, মিট্টি, ও বাবা কি মিট্টি।
নাড়ু খাও, নাড়ু খাও।
দেখো দেখো দেখো।
इस वीडियो में आपने क्या देखा कि गौरी गिरिवर का laddu खा रही थी, ठीक है, और यही लेकर किसी को प्रॉब्लम है। तो हमारे एक सखा ने हमसे पूछा, दीदी आप कैसे हो, कैसे आप ऐसा कर सकते हो कि आपकी बेटी laddu gopal जी को झूठा करके खा रहे खा रही है उसका laddu, ये कैसे आपने मतलब मान लिया? आ, आप तो बड़ी हो ना, आपकी बेटी छोटी है, लेकिन आप तो बड़ी हो, आपको तो संभालना चाहिए, तो आपने क्यों नहीं उसे मतलब रोका, ऐसा कहा उसने मुझे। तो देखिए, पहली बात मैं आपसे एक बात कहना चाहती हूँ कि प्यार में कभी कोई झिझक नहीं होता। Laddu ये हमारे गिरिवर आपके लिए भगवान है, आपके लिए नारायण है, लेकिन क्या आप ये नहीं जानते कि भाई बहन का प्यार ही असली होता है? आप जानते हो मुनु मतलब सॉरी गौरी हमेशा गिरिवर को बाई बाई ये बुलाती है। उसे ये नहीं पता कि ये भगवान है या ये laddu gopal है, उसे बस इतना पता है कि ये उसका भाई है। वो इसे तंग कर सकती है, इसका खाना खा सकती है, इसे मार सकती है, इसका ड्रेस पहन सकती है, सब कुछ कर सकती है, इसका सब कुछ यूज कर सकती है।
भाई बहन में ऐसा ही तो रिश्ता होता है ना। तो अगर गौरी इसका laddu खा रही है तो मैं इसमें कैसे मना कर सकती हूँ? अगर उसका भाई उसे laddu खिला सकता है, अगर दीदी खा सकती है, तो इसमें प्रॉब्लम क्या है? हमें लगता है जिन्होंने आप आ, आपने जो हमसे कहा कि ऐसा नहीं करना चाहिए, आपका कैसा सोच है कि आप नहीं रोक रहे हो, मुझे लगता है आपकी कोई बहन नहीं है। अगर बहन रहती ना तो आप समझते कि भाई बहन का प्यार क्या होता है। आपको पता है, जब गौरी अपने गोपू दादा से इतना प्यार करती है, जब भी मैं मंदिर खोलती हूँ ना, भागकर वो चली जाती है। और शायद आप सबको पता होगा, ये मैंने बताया था आप सबको, गौरी पहली बार अपने गोपू दादा को ही बुलाई थी। उसने जब पहला बात किया ना, उसने दादा बोला था, दादा दादा करके वो गोपू दादा को बुलाती है। और अभी तो थोड़ा थोड़ा बात निकल गया है ना, तो अभी वो गिरी को भाई बोलती है। आपको सुनकर बहुत अच्छा लगेगा, वो गिरी को कुछ नहीं बोलती है, बस भाई बोलती है। मैं बोलती हूँ अच्छा गौरी आपके भाई कहाँ है, तो वो सीधा चली जाती है गिरी के पास। उसे पता है कि ये उसका भाई है, वो अपने भाई के साथ सब कुछ कर सकती है। इसीलिए आप ऐसा मत सोचिए कि अ, अरे सबसे बड़ी बात, प्यार में झिझक कैसा? जिस प्यार में झिझक होता है वहाँ प्यार नहीं हो सकता। विश्वास तो सबसे बड़ी बात होती है। अगर प्यार में विश्वास नहीं रहेगा, अगर प्यार में प्रश्न रहेगा, तो वो प्यार नहीं हो सकता। बताइए आप, जिस प्यार में प्रश्न है, अविश्वास है, वो तो प्यार नहीं हो सकता, नहीं हो सकता, कभी नहीं हो सकता। और गौरी के पास जैसे ये गिरिवर उसका भाई है, गोपू जैसे उसके दादा है ना, मेरे पास मेरे लिए बस लल्ला ही है। और आप नहीं जानते, मेरी एक दीदी ने मुझसे कहा था कि ये तेरे पास लल्ला ही होना चाहिए क्योंकि ये तेरा बेटा है। लेकिन बाकी जब लोग देखेंगे वो तो उन्हें हाथ जोड़कर प्रणाम करेंगे ना, वो तो तू नहीं रोक सकती क्योंकि वो उसके पास तो वो भगवान है। लेकिन तू उसे जब लल्ला मान रही है ना, तो अपने प्रेम में कभी कोई बाधा मत मानना, बस उसे लल्ला के तरह ही प्यार करना। तो सच कहूँ, आज तक मैंने गोपू को और गिरिवर को कभी भगवान सोचा ही नहीं। मेरे पास दोनों बच्चे, मेरे तीनों बच्चे बस बच्चे ही हैं और कुछ भी नहीं है। इसीलिए गौरी उसे चूमे, गौरी उसे किस करे या उसे पकड़ ले या उसका laddu खाए, उसे मारपीट करे, मुझे कोई दिक्कत नहीं है इसमें। आपको भी नहीं होना चाहिए।
क्योंकि यही तो प्यार है। फिर हमारे और एक मित्र ने हमसे कहा था कि आपको शायद पता है, राधा अष्टमी के दिन हमने गिरिवर को राधा रानी का रूप दिया था ना, तो राधा रानी का रूप देने के लिए हमें क्या चाहिए? गौरी का ही तो सारा सामान चाहिए ना। गौरी का माला चाहिए, गौरी का चूड़ी चाहिए, गौरी का सब कुछ ही तो गौरी का ही चाहिए। ये तो लड़का है, इसे कौन सब कुछ खरीद के देगा? गौरी को ही तो सब खरीद के देंगे ना। लड़कियां ही तो सजती है, लड़का कहाँ सजता है। अब मैंने क्या किया था, गौरी का जो सारा सजने का चीज है ना, सब गिरिवर को पहना दिया। तो गौरी सोचने लगी, मैया ने भाई को सजा दिया पर मुझे नहीं सजाया। ये उसे थोड़ा सा चिंता में डाल दिया। तो उसने क्या किया, गिरिवर का कुछ चूड़ी खोलकर खुद अपने हाथों में पहन ली। और शायद आपको याद है, आपने देखा भी होगा वो वो सीन जो गौरी चोरी खुल के पहन रही थी। तो इससे भी किसी को दिक्कत था। तो उसने कहा, दीदी आपने गिरिवर को सजाया तो गौरी खोल रह, रही है सब कुछ, तो आप क्यों मना नहीं कर रहे हो? अरे बाबा, अगर भाई बहन में लड़ाई नहीं होगा, होगा तो भाई कैसा और बहन कैसा? अब दीदी अगर चाहती है कि भाई के साथ मैं भी थोड़ा सज लूं, तो इसमें दिक्कत क्या है? आप बस इस प्रेम से उन्हें देखिए कि वो दोनों भाई बहन हैं। हाँ, आप अपने जगह पर ठीक हो, क्योंकि आपके लिए ये नारायण स्वामी है, ये laddu gopal जी हैं, इसीलिए शायद आपके मन में इतना सारा क्वेश्चन आता है। लेकिन सच कहूँ, मैं दिल से कह रही हूँ, मुझे लगता है कि जब ये दोनों बदमाशी करते हैं ना, इस दो, इन दोनों के बदमाशी को मैं कॉप देख लूँ, मैं वीडियो करूँ और आप सबको दिखाऊं ताकि आप सबको अच्छा लगे। इसीलिए मैं सबका, ये दोनों का बदमाशी हमेशा रिकॉर्डिंग करती हूँ। आप सबको तो ये भी दिखाया है कि वो गोपू के साथ भी कितना खेलती है, हमेशा सेम सेम ड्रेस पहनती है गोपू दादा के साथ, फिर गोपू दादा के साथ भी रहती है। आपको पता है अन्नप्राशन में उसने कितने, कितना एंजॉय किया था अपने गोपू दादा को। ऐसा कि हमारे घर पे तीनों बच्चे को ही बहुत ज़्यादा प्यार किया जाता है। आप सोच नहीं सकते, हमारी मम्मा हमसे कहती है कि तुम्हारा जो दोनों बच्चा है ना बेटा, बिल्कुल तुम पर गया है, इतना चंचल है। लेकिन देखो गौरी कितनी शांत है, गौरी तो अपने पापा पर गई है। इसीलिए आप सबसे बस एक बात कहना है, अगर प्रेम करना है तो मन खोलकर प्रेम कीजिए। प्रेम में कभी कोई प्रश्न नहीं होता, कोई दुविधा ही नहीं आता। प्रेम तो प्रेम होता है, बस प्रेम ही होता है, उसमें कोई प्रश्न नहीं होना चाहिए, कोई दुविधा नहीं होना चाहिए और कोई अविश्वास नहीं होना चाहिए। तो चलिए आज हम आपको अपने सहेली के बारे में बताते हैं, जिस, जिनके पास ऐसे प्यारे से एक नन्हे से बच्चे हैं, ठीक है। तो उन्होंने laddu gopal जी लाया था और उसे बहुत ज़्यादा प्यार करते थे, करती थी और उसे अपने बेटे की तरह देखती भी है और हमेशा अपने साथ ही रखती है, वो कहीं उनसे दूर नहीं रखती कभी उन्हें, वो एकदम उनके बेटे हैं। एक दिन क्या हुआ, उनका अभी तक शादी नहीं हुआ है। एक दिन जब उनका रिश्ता आया ना, तो रिश्ता आने के बाद कुछ कुछ लोगों में बहुत ज़्यादा डाउट होता है और जिनके मन में डाउट होता है ना, वही ज़्यादा क्वेश्चन करते हैं। तो देखिए, अब लड़के वाले देखने आए तो उन्होंने सब कुछ देखा। उन्होंने देखा कि लड़की हमें देख रही है लेकिन लल्ला को अपने गोद में लेकर बैठी हुई है, तो ये उन्हें बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। उन्होंने कहा कि देखो, हम शादी तो ज़रूर करेंगे लेकिन एक शर्त है हमारा। तो उन्होंने कहा क्या? नहीं तो आप शादी करके बस आप ही हमारे घर आ सकते हो, आप अपने लल्ला को लेकर नहीं आ सकते हो। तो फिर हमारी सहेली ने पूछा क्यों, ऐसा क्यों? तो उन्होंने कहा कि हमें लगता है कि आपने जब laddu gopal जी को अपना बेटा बनाया हुआ है तो शायद शादी होने के बाद भी आप अपना बच्चा कभी नहीं लोगे। उनके मन में ऐसा सवाल आ गया, आप सोच लीजिए। तो दीदी ने कहा देखिए, हमारा ऑलरेडी बच्चा है और अगर हमारा परिवार चाहता है तो हम ज़रूर बच्चा लेंगे। ऐसा कोई नहीं है कि एक भाई है तो और एक भाई नहीं होगा या बहन नहीं होगी। लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं, हमारा एक ही शर्त है कि आप laddu gopal जी को हमारे साथ नहीं लेकर जा सकते। अगर आपको जाना है, आप अपने लल्ला को अपने मम्मा को दे दो, उसके बाद हमारे साथ चलो शादी करके। तो हमारी सहेली ने क्या किया पता है? तब भी अपना शादी तोड़ दिया। एकदम उसी टाइम उन्होंने कह दिया कि अगर हमें जाना है तो हम लल्ला के साथ ही जाएंगे, मैं अपने बच्चे को छोड़कर तो कहीं नहीं जाऊंगी। इसके बाद अगर आपको शादी करना है तो अच्छी बात है, नहीं तो जाइए, हमें शादी भी नहीं करना है। और इस घटना के बाद आप सोच भी नहीं सकते, इस घटना के बाद उन्होंने तय कर लिया कि हम जीवन में कभी शादी नहीं करेंगे। तो इसीलिए उन्होंने अपने लल्ला के लिए ब्रह्मचारी ले लिया। तो यही तो प्यार है। उन्हों उनके मन में तो कभी ये सवाल नहीं आया कि मैं ये क्या है यार, शादी कर लेते हैं, इतना अच्छा रिश्ता था, बस एक laddu gopal जी के लिए शादी ठुकरा दे। उन्होंने ऐसा किया, ब्रह्मचारी ले लिया, उन्होंने एकदम ठीक कर लिया कि उन्हों उन्हें और शादी करना ही नहीं है। यही तो प्यार है। मेरी एक सखी मुझे कह रही थी कि दीदी, इस टाइम पे कोई मीराबाई नहीं हो सकता, क्योंकि मीराबाई की तरह कोई प्यार ही नहीं कर सकता। नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अभी भी बहुत ऐसे भक्त हैं जो अपने THAKUR ji के लिए, अपने बच्चे के लिए, अपने लल्ला के लिए अपना जान भी कुर्बान कर सकते हैं। हाँ, बस ऐसा है कि हमें उतना पता नहीं चलता, क्योंकि मीराबाई के टाइम तो वो एक ही थी ना जो THAKUR ji से इतना प्यार करती थी, अपना राजमहल, अपना सब कुछ छोड़कर वो THAKUR ji में विलीन हो गई थी।
लेकिन हाँ, अभी भी ऐसे भक्त हैं जो बस अपने THAKUR ji के लिए ही जीते हैं, बस हम उन्हें देख नहीं पाते या देखने की कोशिश नहीं करते, है ना। इसके बाद और एक घटना भी हम आपको बताना चाहते हैं जो एकदम सच्ची है, हमने अपने आंखों से देखा है। जब हम वृंदावन परिक्रमा करने गए थे ना, जो 45 दिन का परिक्रमा होता है, जो चलकर परिक्रमा करना पड़ता है, जो 84 क्रोश का परिक्रमा होता है, शायद आपने सुना होगा, अगर नहीं सुना है तो यूट्यूब में आप सर्च करना कि वृंदावन 84 क्रोश परिक्रमा, तो देखना आपको मिल जाएगा, बहुत सारा वीडियो मिलेगा आपको वृंदावन चरी-, उम, 84 क्रोश का परिक्रमा का, तो आप देख सकते हैं। तो जब हम 84 क्रोश परिक्रमा कर रहे थे, हमारा THAKUR ji का बहुत कृपा है कि वो माता जी हमसे मिली और हमें उनसे मिलने का मौका मिला। तो हमने देखा एक माता जी जो कि ब्रह्मचारिणी थी, तो वो जब हमारे साथ परिक्रमा करती थी, हम तो चलकर परिक्रमा करते थे, लेकिन जब वो माता जी हमारे साथ परिक्रमा करती थी तो हमेशा नाचती थी, पूरा रास्ता बस नाचते नाचते अपने कृष्ण पर मग्न होकर ही चली जाती थी। तो वो हमारे देश की नहीं है, विदेशी थी माता जी। तो हमने एक दिन पूछा, माता, माता जी आप कृष्ण से इतना प्रेम क्यों करते हो? तो उसने कहा कि क्योंकि कृष्णा हमारे पति है और जिसे हमने पति मान लिया वो तो हमारे लिए सब कुछ है, उसके बिना तो जीना ही अधूरा है। ये कहकर वो फिर से अपने में मग्न हो गई, एकदम मीराबाई जैसी, इतनी सुंदर से सजती थी, इतनी सुंदर से चलती थी, बस डांस ही करती थी। मुझे तो बहुत अच्छा लगता था, वो माता जी इतनी अच्छी थी। फिर एक दिन क्या हुआ पता है, जब हम बरसाना गए, जब हम बरसाना पहुंचे चलकर, सॉरी, वो जो माता जी थी ना, हम तो चलकर थक जाते थे क्योंकि वृंदावन परिक्रमा में एक दिन में 15-20 किलोमीटर तक भी चलना पड़ता था, तो थोड़ा तो थकान आता ही है ना। तो हम तो थक जाते थे, कभी-कभी बैठ भी जाते थे, लेकिन जब भी हम उस माता जी को देखते थे ना, वो कभी थकती ही नहीं थी, हमेशा नाचते नाचते अपने में मग्न होकर जाती थी। जब हम चलते चलते बरसाना पहुंचे, बरसाना के रास्तों में जब हम टेंट में थे, मतलब जो तंबू होता है उसमें थे, तो उसमें जानू ने कहा चलो आज बरसाना मंदिर दर्शन करके आते हैं। तो हमने कहा आज ही तो आए हैं, वैसे ही 25 किलोमीटर चल के फिर जाएंगे। तो जानू ने कहा कि हाँ हाँ चलो चलो।
अगर बरसाना आकर घूमोगी नहीं तो बरसाना आने का मतलब क्या हुआ? तो हमने कहा चलिए कोई बात नहीं है, क्या है थकान, THAKUR ji के यहाँ थकान थोड़ी है। तो हम भी चल पड़े। चलते चलते हमने देखा कि एक कुंड के पास वो माताजी बैठी हुई थी और जो इतने जोर जोर से बात कर रही थी कि और इतने जोर जोर से हंस रही थी कि आप सोच भी नहीं सकते। तो जानू ने हमें कहा, देखो देखा प्यार किसे कहते हैं, देखो आपको पता है रास्ते में सारे लोग बस माता जी को ही देख रहे थे, लेकिन वो तो अपने में मग्न थी, अपने कृष्ण प्रेम में मग्न थी। अब आप सोचिए, उनके अंदर तो कोई प्रश्न नहीं था कि बाप रे वो तो THAKUR ji है, THAKUR ji की भी तो कोई प्राइवेसी होती है, हम कैसे उनके साथ ऐसे बात कर सकते हैं। उनके मन में तो कभी कोई दिक्कत नहीं आया। अगर पति पत्नी में कोई प्राइवेसी ना हो तो THAKUR ji को जब हम पति मान लेते हैं उसमें भी कोई प्राइवेसी नहीं होता। अगर एक पति पत्नी में कोई दिक्कत ही नहीं है, वो दोनों अगर अच्छे से संसार कर सकते हैं तो THAKUR ji के साथ जो संसार बसाते हैं उसमें भी क्या दिक्कत है, उन्हें भी कोई दिक्कत नहीं होता। ऐसे ही प्रेम तो प्रेम ही होता है, बस निस्वार्थ प्रेम कर लीजिए। किसने क्या कह दिया ये सोचकर क्यों पीछे हटते हो? और सबसे बड़ी बात, THAKUR ji को ढूंढते क्यों हो? THAKUR ji तो हमेशा हमारे साथ ही है, हमारे अंदर है, जिसे हम खुली आंख में आंख बंद करके हमेशा महसूस कर सकते हैं, उसे ढूंढने का क्या जरूरत है? आप बताइए, जो हमेशा हमारे साथ है उसे ढूंढना थोड़ी चाहिए। तो चलिए आज का वीडियो बस इतना ही था। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपने गोपू के साथ, अपने परिवार के साथ ऐसे ही खुश रहें, हंसते रहें। RADHE RADHE. चलो लल्ला RADHE RADHE बोल दो, RADHE RADHE, टाटा टाटा टाटा।